सोशल मीडिया पर अलपेश ठाकोर का एक वीडियो शेयर किया जा रहा है जितमें वग कॉंग्रेस ने ताराहुल गांधी के समर्थन में नारा लगवा रहे मगर नारे की जवाब में जनता मोधी मोधी कह रही है एकसी यूजर मनोशी वास्तम ने वीडियो शेयर कर दावा किया है कि गुजरात के एहमद नगर में अलपेश ठाकोर ने जनता से रहुल गांधी जिन्दाबाद कहने को बोला मगर जनता ने मोधी जिन्दाबाद के नारे लगाए फक्ट चेक के लिए डी फ्रेक्ट टीम ने वीडियो को कुछ की फ्रेम में कनवर्ट किया फिर उन्हें रिवर्स सर्च किया इस दोरान टीम को ऐसा ही वीडियो गुजरात कॉंग्रेस के यूट्यूब चैनल पर 24 अक्टूबर 2017 को अपलोड मिला इस वीडियो में 33 मिनट 31 सेकंड पर अलपेश ठाकोर को लोगों से राहूल गांधी के समर्थन में नारे लगाने के लिए कहते हुए सुना जा सकता वीडियो में दर्शक ने मोधी जिन्दाबाद कहा या राहूल गांधी जिन्दाबाद आप भी सुनें आपको बता दे कि वर्तमान समय में अलपेश ठाकोर गांधी नगर साउट से बीजेफी गुजरात के विधायक है गुजरात शेतरिय ठाकोर सेना और OBC SCST एकता मंच के अध्यक्ष अलपेश ठाकोर 23 अक्टूबर 2017 को कॉंग्रेस में शामिल हो गए वह 2017 गुजरात विधान सभाचुनाम में कॉंग्रेस के टिकट पर राधनपुर से विधायक चुने गए थी 9 अप्रेल 2019 को ठाकोर ने कॉंग्रेस छोड़ दी और 18 जुलाई 2019 को भारती जनता पाटी में शामिल हो गए डी फ्रैक के फैक्ट चेक से फ़स्ट है कि वारेल वीडियो 2007 का है जिसे एडिट किया गया क्योंकि इसमें अलपेस ठाकोर लोगों से राहूल गांदी के समर्थन में नारा लगवा रहे है और लोग जवाब में राहूल गांदी जिन्दाबाद ही कह रहे है इसलिए सोशल मीडिया यूजर्स का दाबाब फेक है